लेकिन शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर से कर रहे हैं। पंजाब से खबर मिल रही है जहां आपको बताएं कि ईडी ने कार्रवाई की और 4 करोड़ से ज्यादा कैश यहां बरामद किया गया है। ये बड़ी खबर, चुनावों से ऐन पहले ये कार्रवाई रेड की गई है और 4 करोड़ से ज्यादा कैश मिला है। ये बड़ी जानकारी और कई जिलों में ये छापेमारी की कार्रवाई की गई है। तो अवैध खनन केस में ईडी ने सर्च operation चलाया है और रेड में मोबाइल, लैपटॉप, दस्तावेज बरामद किए हैं। 4 करोड़ से ज्यादा कैश बरामद किया गया है। ये बड़ी जानकारी मिल रही है। पंजाब में ईडी ने ताबड़तोड़ रेड की है।
तो देखिए ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं जहां 1 जून के लिए मतदान होने हैं, लेकिन उसके पहले ये देखिए, ये जो आपको पूरा कैश नजर आ रहा है, बताया जा रहा है कि 4 करोड़ रुपए कैश है। और इतना ही नहीं, इसी के साथ डिजिटल डिवाइसेस भी बरामद किए गए हैं, कागजात भी बरामद किए गए हैं। ये बड़ी कार्रवाई ईडी के द्वारा की गई है और ये नोटों का अंबार देखकर के आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आखिरकार इस पैसे को किस तरीके से इकट्ठा किया जा रहा था। आज भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे हुए थे पंजाब में, वहां पर उन्होंने रैली को भी संबोधित किया और जमकर बखिया भी उधेड़ी है यहां पर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस की। लेकिन देखिए उसके बाद ही किस तरीके से यहां पर ईडी को बड़ी सफलता हाथ लगती है और छापेमार कार्रवाई में लगभग 4 करोड़ रुपए कैश बरामद किया गया है, डिजिटल डिवाइस भी बरामद किए गए हैं। ये बड़ी जानकारी, जहां चुनाव से पहले, मतदान से पहले, दरअसल 1 तारीख के मतदान से पहले रेड में 4 करोड़ रुपए ईडी ने जब्त किए हैं, डिजिटल डिवाइस बरामद किए हैं। अवैध खनन केस में ये ईडी ने एक्शन लिया, जिसमें बड़ी कार्रवाई करते हुए 4 करोड़ का कैश बरामद किया है।
और एक और बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, सपा नेता आजम खान को बड़ा झटका लगा है। डूंगरपुर मामले में 10 साल की सजा सुनाई गई है। रामपुर एमपी एमएलए कोर्ट ने यह सजा सुनाई है। आजम खान को डूंगरपुर केस में 10 साल की सजा का ऐलान कर दिया गया है। बड़ा झटका है समाजवादी पार्टी नेता आजम खान के लिए। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। और मुश्किलें बढ़ रही हैं, अभी और भी मामलों में कन्विक्टेड हैं और जानकारी ये मिल रही कि अब 10 साल की सजा का ऐलान कर दिया गया है डूंगरपुर केस में आजम खान पर। पहले भी उन पर कई आरोप थे और इस मामले में सजा का ऐलान, समाजवादी पार्टी नेता आजम खान को 10 साल की सजा।
तो सपा नेता आजम खान को बड़ा झटका लगा है। आपको बता दें एमपी एमएलए कोर्ट ने 10 साल की सजा सुना दी है। और खबरों में अब आगे बढ़ रहे हैं, आपको चुनाव से जुड़ी हुई अहम जानकारी बताते हैं, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज होशियारपुर में मौजूद थे। देखिए थोड़ी देर बाद ही चुनाव प्रचार का जो शोर है वो थम जाएगा और उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कन्याकुमारी के लिए रवाना हो जाएंगे। लेकिन उसके पहले जब वो होशियारपुर में मौजूद थे तो उन्होंने कांग्रेस और आम आदमी पार्टी पर जमकर हमला बोला है, बखिया उधेड़ दी है आम आदमी पार्टी और कांग्रेस की। लेकिन इसी के साथ कहीं ना कहीं हौसले भी पस्त हुए होंगे विपक्षी पार्टियों के। क्या कहा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पंजाब की इस रैली में, आपको दिखाते हैं।
लोकसभा चुनाव के आखिरी चरण का प्रचार खत्म होने से पहले आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विपक्ष पर खूब बरसे। पीएम ने एक तरफ जहां देश में भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने के लिए कांग्रेस पर आरोपों की बारिश की, तो वहीं कथित शराब घोटाले में फंसे दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी के नेताओं को जमकर लपेटा। पीएम ने छोटी काशी कही जाने वाली संत रविदास की धरती पर कांग्रेस और आम आदमी पार्टी को निशाने पर लेते हुए कहा कि कांग्रेस को भ्रष्टाचार करने में 60 साल लगे, लेकिन आम आदमी पार्टी तो जन्मजात भ्रष्टाचारी है।
लोग भूले नहीं कि ये झूठवादी पार्टी, ये कट्टर भ्रष्टाचारी पार्टी की पहली सरकार कांग्रेस के समर्थन से दिल्ली में बनी थी और इसलिए इन्होंने जो भ्रष्टाचार की जननी कांग्रेस है उससे बराबर भ्रष्टाचार के पाठ पढ़ लिए हैं। तो जन्मजात ये भ्रष्टाचार की जननी।